नमस्कार, आज के वीडियो हम देखेंगे force cruiser इस गाड़ी को। ये गाड़ी कोई साधारण force cruiser नहीं है, ये फोर्स का 2012 मॉडल है क्रूजर का। इस गाड़ी की खास बात कर लूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें कमर्शियल पासिंग हुई है, इसलिए आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये येलो प्लेट क्रूजर है, बहुत सारे लोगों ने इसको व्हाइट प्लेट में ही देखा होगा। तो फ्रंट लुक जो है वैसा का वैसा ही, हेडलाइट वगैरह वही है। इन्होंने सिर्फ इसमें एडिशनल फॉग लैम्प्स और जो फ्रंट गार्ड है उस पर टेपिंग की है, बाकी सब कुछ वैसा ही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको two fifteen slash seventy five R fifteen के टायर्स मिल जाते हैं जो बेस्ट इन सेगमेंट है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस साइड में आपको येलो टेपिंग मिलेगी जो थ्री एम की तरफ से आते हैं। कमर्शियल व्हीकल्स को ये लगाना पड़ता है। यहाँ पर टूरिस्ट के लिए टी लिखा गया है। यहाँ पर इसके शानदार येलो ऑरेंज ग्राफिक्स जो काफ़ी स्पोर्टी लगते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके रियर व्हील्स को। यहाँ पर रियर साइड में आपको लिस्विन सस्पेंशन मिल जाता है, फ्रंट साइड में आपको लिस्विन सस्पेंशन मिलता है। उसी के साथ साथ बात करेंगे यहाँ पर सी एट का मॉडल फ्लैप लगा हुआ है जो बहुत सारी गाड़ियों में मार्शल, सी एट ऐसे बहुत सारी कंपनियों का आता है। रियर लुक की बात करें तो रियर ग्लास पर आपको श्री साई बाबा जी का यहाँ पर फोटो दिख जाएगा जो रेडियम में किया गया है। और रियर लुक में ज़्यादा कुछ छेड़छाड़ नहीं की गई है, एज स्टॉक पर्पज ही रखा गया है इसको। और यहाँ पर आप देख सकते इसका एडिशनल स्पेयर व्हील, यहाँ पर इसकी लैडर दी गई है ऊपर चढ़ने के लिए, जो ऊपर की कैरेज में सामान रखने के लिए मदद करती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका ये कैरेज है। ये गाड़ी हर रोज़ रूट पर चलती है, इसके लिए इसको बहुत मददगार साबित होता है ये कैरेज। यहाँ पर इसके टेल लैम्प्स यहाँ पर आप देख सकते हैं हाइड्रोजन टेल लैम्प्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर इसका रियर गार्ड दिया गया है येलो व्हाइट, ये स्टॉक की कंडीशन में आता है। जो गाड़ी का रियर साइड से ओवरलुक है वो कुछ इस प्रकार दिखता है, काफ़ी शानदार लगती है गाड़ी रियर से भी। और इस गाड़ी की खास बात कर ले फ्यूल टैंक की, तो इस गाड़ी में आपको 60 लीटर से नहीं 60 लीटर का फ्यूल टैंक आपको इस गाड़ी में मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। इस गाड़ी में माइलेज 12 किलोमीटर प्रति लीटर का आपको इसमें माइलेज मिलता है, मतलब बारह साढ़े बारह का एवरेज आपको इसमें मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री एम की रिफ्लेक्टिव टेप दी गई है, यहाँ पर क्रूजर की बैचिंग है, क्लासिक लिखा गया है नीचे। और काफ़ी इस गाड़ी की लेंथ अच्छी होने के कारण इस गाड़ी को बहुत लोग खरीदते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसके मड फ्लैप इसमें दिए गए हैं और रियर ग्लास भी है जो काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। इस गाड़ी में छोटा मॉडल आता है जिसका नाम है गामा, और ये भी काफ़ी शानदार गाड़ी है। इस गाड़ी की सीटिंग कैपेसिटी की बात कर लें तो इस गाड़ी में कंपनी 12 या 13 लोग बैठने की इजाज़त देती है, पर हमारे यहाँ पर इस गाड़ी में 20-20 लोग भी बैठ जाते हैं आराम से। ये अपने ऊपर है हम कैसे उनका एडजस्ट करते हैं। पर इस गाड़ी को बहुत सारे लोग शादी वगैरह जाने के लिए और किसी जगह पर ज़्यादा लोगों को एक साथ ले जाना होगा तब ये गाड़ी मिनी बस से कम नहीं है, बहुत सारे लोग इसमें बैठ जाते हैं। बात कर ले इस गाड़ी के इंटीरियर व्यू की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका हम ड्राइवर डोर खोल के देखते हैं तो इस प्रकार इस गाड़ी का कुछ इंटीरियर दिखता है। डोर्स की बात कर ले तो इस गाड़ी पे आपको मैनुअल विंडोज का ऑप्शन मिलता है, पावर विंडोज का ऑप्शन आपको इसमें नहीं मिलता था। और गाड़ी की काफ़ी डिजाइन काफ़ी सिंपल थी। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका एक फ्रंट डैशबोर्ड, और काफ़ी इस गाड़ी की सीट को ज़्यादा कुछ खर्चा नहीं किया इन्होंने, नॉर्मली सीट रखे थे। यहाँ पर एक सीटर ब्रेक क्लच और यहाँ पर इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, इसमें आपको स्पीडोमीटर, फ्यूल गेज और ऑयल टेम्परेचर गेज आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जो काफ़ी नॉर्मल बेसिक लगता है, पर ठीक है चलो कोई दिक्कत नहीं। स्टीयरिंग के लेफ्ट साइड में आपको वाइपर से कंट्रोल मिल जाते हैं और राइट साइड में आपको लाइट से कंट्रोल मिलते हैं। यहाँ पर इसका गियर लीवर, इसमें 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको मिलता है।
जो काफ़ी इफिशिएंट है। यहाँ पर आप देख सकते हो डैशबोर्ड एक जैसा ही है, कोई इसमें उबड़ खाबड़ आपको नहीं दिखेगा, बहुत ही स्ट्रेट डैशबोर्ड इसका। यहाँ पर इसके सनवाइजर आपको यहाँ पर दिए गए हैं और यहाँ पर इसका ये रूप मिरर। गाड़ी की सेफ्टी की बात कर ले तो इस गाड़ी की क्रैश टेस्ट रिपोर्ट तो अभी हमारे पास नहीं है, पर इस गाड़ी की कीमत six lakh seventy five thousand rupees तक जाती थी। यहाँ पर इसका ये सेंट्रल कंसोल, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका ये सेंट्रल सेक्शन का डोर इस प्रकार है। ये गाड़ी हर रोज़ रूट पर चलती है तो काफ़ी इसको मेंटेन रखना भी काफ़ी मुश्किल है, पर इसको बेसिक मेंटेनेंस की जरूरत है, ज़्यादा कुछ इसको मेंटेन करने की जरूरत नहीं पड़ती। और काफ़ी अच्छी और काफ़ी मजबूत गाड़ी बनाई है फोर्स मोटर की तरफ से। पूरा लोखंड इसमें, कोई इसमें आपको प्लास्टिक पार्ट कम से कम लिया गया है, पूरा का पूरा मेटल बॉडी है, काफ़ी अच्छी बात है। अभी जानेंगे रियर सेक्शन की बात करेंगे तो रियर व्यू इस प्रकार दिखता है गाड़ी का। तो रियर डोर इस प्रकार खुलता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी आपको बड़ा स्टोरेज स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर इसके डोर्स की बात करें तो डोर्स पर आपको विंडो का ऑप्शन नहीं है, यहाँ पर सील ग्लास आपको मिल जाता है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आपको सीटिंग लेआउट जो है कुछ प्रकार दिखेगा। साइड फेसिंग आपको यहाँ पर सीट्स मिलेंगे। यहाँ पर इन्होंने बेसिक सा साउंड सिस्टम स्पीकर लगाया गया है। अपर साइड में आपको दो लैंप मिलेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी स्टोरेज कंपार्टमेंट और सीटिंग एरिया आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसे चाहे तो आप सीट निकल कर इसे स्टोरेज एरिया भी बना सकते हैं, जो काफ़ी प्लस पॉइंट है इस गाड़ी का। और साथ ही बात करेंगे इस गाड़ी के ओवरव्यू की, तो गाड़ी बहुत पसंद की जाती है गाँव शहर में। अपर साइड सेक्शन में आपको ग्रैब हैंडल मिलेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका बेसिक स्पीकर। इस गाड़ी में कुल 12 लोग बैठ सकते हैं आराम से, और अगर आप चाहे तो इसमें आप 16, 17, 18, 20 भी लोग इसमें बैठा सकते हैं। आपके ऊपर है आपकी उनको कैसे एडजस्ट करते हैं। पर इस गाड़ी की बात ही अलग है। इस गाड़ी में आपको F M two point six air engine मिलता है, जो दो हज़ार पाँच से छियानवे सीसी का इंजन है फोर्स मोटर की तरफ से। और बात कर ले टॉर्क की, तो इस गाड़ी में आपको 158 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है, जो इस गाड़ी को बहुत सक्षम बनाता है घाट वगैरह चढ़ने के लिए। और इस गाड़ी की इंजन की बात कर ले तो ये सिक्सटी एच पी का इंजन है, जो काफ़ी अच्छी बात है। और साथ ही दोस्तों काफ़ी भरोसेमंद इंजन है, कम मेंटेनेंस और काफ़ी दमदार इंजन यहाँ पर इसके माना जाता है। इस गाड़ी का इंजन बहुत बड़ा है और इस गाड़ी का इंजन रूम भी काफ़ी बड़ा है, जो मेंटेनेंस करने के लिए आसान है। और अभी इंजन तो दिखा दिया, अभी इंजन साउंड सुनते हैं। चलिए मिश्रा जी इंजन चालू कीजिए।
तो गाइस हम थैंक्स करना चाहेंगे भगवान बोरसी जी को, जिन्होंने हमें गाड़ी का रिव्यू करने के लिए मौका दिया और उनको हम थैंक्स करना चाहेंगे। उनकी जो गाड़ी है बहुत अच्छे से मेंटेन है, थैंक यू. और इसका थोड़ा माइलेज वगैरह कितना मिलता है आपको?
बारह का है।
अच्छा तो 12 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज है। जैसे कि हमें भगवान जी ने बताया कि इसका गाड़ी का मेंटेनेंस बहुत कम है, पावर काफ़ी अच्छी लगती है, क्योंकि ये गाड़ी भी घाट सेक्शन में चलती होगी तो बहुत अच्छा इसका रिस्पांस भी काफ़ी अच्छा है, माइलेज भी काफ़ी अच्छा खासा निकल जाता है, बारह साढ़े बारह का एवरेज है, क्या चाहिए और और उसी के साथ साथ इसमें मतलब ऑलमोस्ट अब पैसेंजर कंफर्ट भी अच्छा है गाड़ी में, और काफ़ी अच्छी गाड़ी, सस्पेंशन कंफर्ट भी अच्छा है। तो यही था आज की वीडियो के लिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो इसको लाइक करें। अगर आपको नासिक से हरसुल रूट पे ट्रैवल करना होगा तो आप भगवान जी को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग. जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।